बैटरी रिक्शे हैं, नंबर वाले अलग हैं, विदाउट नंबर कम से कम लाखों रिक्शे चल रहे हैं। ये गवर्नमेंट करके वो भी राजधानी में। अब तो मीटर से बैठे कौन, जब टैक्सी का किराया हमसे सस्ता है तो मीटर से बैठता ही नहीं कोई।
दिन के आपके कितने रुपए बन जाते होंगे?
इस टाइम पे पाँच सौ रुपये कमाने दुर्लभ हो गए।
दुर्लभ हो गए।
हाँ जी, एक मजदूर सात सौ रुपये लेके जाता है आठ घंटे के अंदर। इतनी दुर्गति कर दी है बेहिसाब।
क्या उनके सामने अपनी मांगे रखना चाहेंगे?
मांग यही है सर कि पहले तो ये बाइकें बंद होनी चाहिए। इतनी दुर्गति कर दिया, ऑटो वाले रो, रोते हैं। प्राइवेट बाइक पर नाइट में लेडीज जा रही है, उसके साथ कुछ हो जाता है तो गवर्नमेंट जिम्मेवार है क्या?
नमस्कार, मैं शिवम चौबे और आप देख रहे हैं saugandh tv. हमारे साथ कुछ ऑटो चालक, रिक्शा चालक मौजूद हैं जिनसे बात करेंगे, जिनकी समस्या है कि दिल्ली में जो ऑटो चलाते हैं कहीं ना कहीं इल्ज़ाम लगा रहे हैं सरकारों पर कि सरकारें इनकी रोजी रोटी पर वार कर रही हैं। किस तरीके से आप बता रहे थे हमें?
देखो ये गवर्नमेंट को जब ऑटो एक सवा लाख ऑटो करे हैं, टैक्सियाँ करी हैं, तो किराया टैक्सी का हमारे से कम है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि कम से कम कई लाख बाइकें चल रही हैं प्राइवेट नंबर। आपको बाइकें चलानी है, कॉमर्शियल भेजो, हमें कोई ऐतराज़ नहीं है। अब हम सारा सारा दिन में पाँच सौ चार सौ रुपये कमा रहे हैं, बच्चों को पालें, क्या करें? महंगाई इतनी बढ़ा दी, दुर्गति हो रही है इस टाइम पे। बैटरी रिक्शे हैं, नंबर वाले अलग हैं, विदाउट नंबर कम से कम लाखों रिक्शे चल रहे हैं। ये गवर्नमेंट करके, वो भी राजधानी में, जहाँ हर चीज़ एक लेवल में होनी चाहिए, लेकिन यहाँ अनलेवल है, कोई मतलब ही नहीं।
अच्छा, मीटर वगैरह भी लगा दिया है, पहले तो मीटर का सिस्टम नहीं था, उसके बाद क्या फ़र्क आया, नुकसान हुआ या फ़ायदा हुआ है?
पहले मीटर से चलते थे, हमारी दिहाड़ियाँ बन जाती थी। अब तो मीटर से बैठे कौन, जब टैक्सी का किराया हमसे सस्ता है तो मीटर से बैठता ही नहीं कोई।
अच्छा, आजकल Ola UBER में भी ऑटोस देखा जाता है, चला चलाए जाते हैं, कई लोग बुकिंग करते हैं ऑनलाइन और ऑनलाइन लेके जाते हैं। क्या फ़र्क आया पहले के समय में और अब के समय में जब ऑनलाइन सिस्टम हो गया, सब ऑनलाइन बुकिंग हो रही है, कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है क्या आपको?
नहीं, देखो हम तो ये मीटर लगाया गवर्नमेंट ने, ऑटो वालों को अलाउ है कि आप हाथ दे सवारी बैठाओ और मीटर डाउन करो चलो। लेकिन अब हो गया उल्टा, कुछ ऑटो वालों ने Ola UBER पकड़ लिया तो वो चलते रहते हैं, हम स्टैंडों पे बैठे रहते हैं, हमें कोई पूछता नहीं। मीटर से बोलते हैं तो वो कहते हैं नहीं भैया इतने पैसे, मीटर से भी कम पैसे बताते हैं, कहते हैं तुमसे सस्ती टैक्सी जा रही है, जहाँ का हमारा भाड़ा बनता है सौ रुपये, मीटर डेढ़ सौ रुपये उसका Ola UBER का सौ रुपये बनता है, किराए में फ़र्क है।
तो आपके पास भी एक ऑप्शन अवेलेबल है कि आपने कभी Ola UBER में ट्राई किया कि हम भी अपनी ऑटो में रजिस्ट्री करा लें फिर वहाँ चलाएं?
भाई गवर्नमेंट गवर्नमेंट ने जब हमें ऑटो इशू करे थे तो हमसे ये नहीं कहा आप Ola UBER में अटैच करना है इन्हें, हमें अपनी गाड़ी दी, सात मीटर लगा के दिया, सिर्फ हमें यही था हाथ दो और बैठो।
अच्छा, आप दिल्ली में ऑटो चलाते हैं, दिल्ली तो वैसे भी माना जाता है इतना ओवर क्राउडेड है, इतने लोग ऑफिस आते जाते हैं, क्या होता है मतलब दिन के आपके कितने रुपए बन जाते होंगे?
इस टाइम पे पाँच सौ रुपये कमाने दुर्लभ हो गए।
दुर्लभ हो गए।
हाँ जी, एक मजदूर सात सौ रुपये लेके जाता है आठ घंटे के अंदर और एक रुपये का सामान अपने जेब से नहीं ले जाता। हम ऑटो साढ़े सात लाख का दिल्ली के अंदर, चार पाँच लाख का ऑटो लेने के बाद भी हम शाम को पाँच सौ रुपये लेके जाते हैं, बताओ कैसे बच्चों को पाल लें। इतनी दुर्गति कर दी है बेहिसाब।
क्या मांग रखना चाहेंगे अगर सरकार के कोई नुमाइंदे का आपको देख रहे हो तो क्या उनके सामने अपनी मांगें रखना चाहेंगे आप?
मांग यही है सर कि पहले तो ये बाइकें बंद होनी चाहिए। आपको बाइकें चलानी है, कॉमर्शियल चलाओ। हमारी समझ में ये आता, सारी यूनियन ने बिकी हुई है, कोई यूनियन ऑब्जेक्शन नहीं उठा रही। इतनी दुर्गति कर दिया, ऑटो वाले रो रोते हैं। मैं देखता हूँ स्टैंड पर किसी से भी पूछो, कहता पाँच सौ चार सौ रुपये काम। अब चार सौ रुपये दिहाड़ी है ऑटो की, घर क्या लेके जाएगा? दो सौ रुपये की गैस है। यदि मान लो उसने छः सौ का काम भी कर लिया तो उसे तो एक रुपया नहीं बचा। इतनी दुर्गति है। जिनकी अपनी गाड़ियाँ हैं चलो वो तो ले जाते हैं घर, सौ दो सौ पाँच सौ, लेकिन जिसकी किराए की है वो कैसे गुजारा करेगा? तो ये तो गरीबों को मानने वाला काम हो गया। या तो आप पहले ही कह देते भाई ऑटो उसमें उबर ओला में चलाओ, अटैच करा के देते हमें पहले ही। लेकिन अब तो दुर्गति है। अब ये बाइकें जो चल रही हैं, प्राइवेट बाइक का क्या मतलब है? कैसी सेफ्टी है लोगों की? प्राइवेट बाइक पर नाइट में लेडीज जा रही है, उसके साथ कुछ हो जाता है तो गवर्नमेंट जिम्मेवार है क्या? फिर ऑटो वालों पर आरोप लगाते हैं। भाई कॉमर्शियल बाइकें आप इशू करो, हम हमें कोई ऐतराज नहीं है, आप कितनी बढ़ा लो, लेकिन कॉमर्शियल नंबर तो करो। प्राइवेट वालों को क्यों कर रहे हो आप?
आप बता रहे सिस्टम में गड़बड़ी है।
सिस्टम में गड़बड़ी है, यूनियन वालों से लेके सब खा पी के बैठ जाते हैं, कोई किसी की नहीं सोचता। इस टाइम पे दुर्गति है, आप यकीन मानो, और कोई काम हम कर नहीं सकते और ऑटो का काम रहा नहीं, तो इस टाइम पे बच्चे भी पालना कहना पड़ रहा।
तो जिस तरीके से देखा कहीं ना कहीं बता रहे हैं कि जिस तरीके से OLA-UBER हो गया या फिर जो प्राइवेट नंबर की गाड़ियां चल रही है उससे कहीं ना कहीं प्रभाव पड़ा है और प्रभाव कुछ ऐसा है कि दिन के पाँच सौ रुपये कमाने में दुर्लभ हो गए हैं। सरकार से किस तरीके से मांग रख रहे हैं कि इसको सिस्टमेटिक वे में किया जाए ताकि सबका परिवार चल सके, सबकी रोजी रोटी चल सके। तमाम ऐसी खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहें saugandh tv। धन्यवाद।
आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।